हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, Mumbai University के तरफ से internal exam का time table आ चुका है। इसके पहले ही मैंने दोस्तों आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। F Y B com, S Y B com, जून जुलाई सेशन के जो बच्चे हैं, जनवरी दिसंबर के जो फ्रेशर स्टूडेंट है, उनका अपडेट मैंने ऑलरेडी दे चुका हूँ। दोस्तों अब ये जो मैं अपडेट देने जा रहा हूँ ये m.com के बच्चों के लिए है। दोस्तों मैं ma के भी बच्चों का अपडेट देने वाला हूँ, बैक टू बैक वीडियो आएंगे शायद आज और या तो कल भी आ सकते हैं। और F Y B A के भी स्टूडेंट का और F Y B F के भी बच्चों का बताऊंगा, S Y का भी बताऊंगा। थर्ड ईयर वाले बच्चों का अभी तक कोई भी अपडेट आया नहीं, जैसे ही अपडेट आएगा मैं दोस्तों आप लोगों को भी इन्फॉर्म जरूर करूंगा। दोस्तों देख लेते हैं, ये जो अभी आपको दिख रहा है असल में इधर तो आप देख रहे हो कि रीडेबल भी नहीं है, time table भी अगर आप देखोगे तो रीडेबल नहीं, मैंने जूम आउट करके काफ़ी रखा हुआ जिसकी वजह से बहुत अच्छा दिख रहा है। अच्छा, फिर भी अभी मैं आपको बता दूं कि ये जो time table है दोस्तों, ये time table है m.com Part 1 semester 2 का। दोस्तों इधर आप देख सकते हो, ये देखिए m.com Part 1 मतलब m.com semester 2 के बच्चों का है, सीबीएसई के पैटर्न के जो स्टूडेंट है ये उनका है। दोस्तों इधर क्या लिखा है ये सब इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूं, लेकिन उसके पहले आप पहले time table देख लीजिए। दोस्तों सबसे पहली बात है कि 5 अगस्त से आप लोगों का internal exam चालू होगा। दिमाग में ये बात आएगा भाई जितने भी पहले बात है internal exam है सर वो ऑनलाइन होने वाले हैं या ऑफलाइन होने वाले हैं। दोस्तों इंटरनल ऑल कोर्स के जितने भी F Y, S Y, T Y, M Com part 1, part 2, semester pattern जितने भी है सब ये जो होने वाले हैं ये online exam होने वाले हैं। Internal exam MCQs based exam होंगे। अच्छा, अब time table देखते हैं दोस्तों, 5 अगस्त से चालू हो रहा है, ठीक है। टाइमिंग मॉर्निंग 9 से लेके इवनिंग के 9 तक का है। पहला पेपर है दोस्तों रिसर्च मेथोडोलॉजी, आप इधर सब्जेक्ट कोड भी आपका देख सकते हो, पेपर कोड। 6 अगस्त के दिन टाइम सेम है, आपका पेपर है मैक्रो इकोनॉमिक। 7 अगस्त के दिन कॉर्पोरेट फाइनेंस का पेपर है। 8 अगस्त के दिन ई कॉमर्स का पेपर है। ये दोस्तों मैंने बताया m.com Part 1 semester 2 के बच्चों का। अब हम देखते हैं m.com Part 2 semester 4, ठीक है, सेमेस्टर 4 के स्टूडेंट का दोस्तों इधर आपको दिखेगा, राइट। अच्छा, अब देन इसके नीचे का time table देख लेते हैं, ऊपर का इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दे देता हूँ अभी। देखिए 5 अगस्त से इनका भी चालू हो रहा है, इधर आप मेरे को पता है कि आपको रीडेबल नहीं है, ठीक है, लेकिन 5 अगस्त से इनका भी इंटरनल चालू हो रहा है। टाइम एकदम सेम है, सभी का टाइमिंग सेम है, मॉर्निंग 9 से लेके इवनिंग के 9 ओ क्लॉक तक का। पेपर कोड आप इधर देख सकते हो। अच्छा, जो अकाउंटिंग के स्टूडेंट है और जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट है, जो अकाउंटिंग के स्टूडेंट उनका फाइनेंशियल अकाउंटिंग का पेपर होगा और जो मैनेजमेंट के हैं उनका सप्लाई चेन मैनेजमेंट का पेपर होगा। देन 6 अगस्त के दिन दोस्तों आपका इधर होने वाला है अपना इनडायरेक्ट टैक्स का होगा और जो मैनेजमेंट के स्टूडेंट है एडवर्टाइजिंग एंड सेल मैनेजमेंट का होने वाला।
देन दोस्तों 7 तारीख को जो आपके अपना फाइनेंस अकाउंटिंग के जो बच्चे हैं उनका मैनेजमेंट एंड बिजनेस रिलेशन का पेपर होने वाला है और जो अपना मैनेजमेंट के है उनका फाइनेंस मैनेजमेंट का होने वाला है। देन उसके बाद 8 अगस्त के दिन पर्सनल फाइनेंस प्लानिंग का है और रिटेल मैनेजमेंट का है। तो आप देख लेना आपका जो भी पेपर है, मैनेजमेंट के स्टूडेंट होंगे तो उनका नीचे दिया हुआ है, फाइनेंस के होंगे तो उनका ऊपर दिया हुआ है, आप अपने पेपर कोड से भी मिला के देख सकते हो। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि सर इधर जो इन्फॉर्मेशन दिया है वो क्या है। दोस्तों फर्स्ट में जो इन्फॉर्मेशन दिया यही है कि आप अपने मोबाइल, लैपटॉप, टैब हर किसी से आप अपना एग्जाम दे सकते हो। एग्जाम ऑनलाइन होने वाला है, ऑफलाइन होने वाला नहीं है, ठीक है। टाइमिंग आप लोगों को मैंने बता दिया, मॉर्निंग 9 टू अपना इवनिंग तक होने वाला है। आपका जो पेपर का टाइमिंग है दोस्तों वो 30 मिनट का होने वाला है, ठीक है। सुबह 9 बजे से लेके रात के 9 बजे तक का पूरा टाइम है, लेकिन आपको एग्जाम सिर्फ 30 मिनट का है। अच्छा, अगर कोई स्टूडेंट, क्योंकि इवनिंग के मतलब 9 बजे बंद हो जाएगा पेपर, अगर कोई स्टूडेंट 8:45 पे लॉगिन करता है रात के, मतलब बोलते हैं ना इवनिंग में, तो उसको सिर्फ 15 मिनट मिलेगा एग्जाम का। और ये पूरा रिस्पॉन्सिबल वो पर्सन होगा, यूनिवर्सिटी नहीं होगी, क्योंकि भाई तुमने लेट एग्जाम देना चालू किया हुआ, मॉर्निंग 9 टू इवनिंग 9 तक का पूरा शेड्यूल दिए देने के बावजूद, ठीक है। देन आपका जो भी है सब्जेक्ट कंप्लीजन ऑल ऑफ, मतलब जितने भी ऑल जो स्टूडेंट है सभी के लिए जो आपके सब्जेक्ट दिया गया उसी में से आएगा, ठीक है। 40 मार्क्स का कंडक्ट किया जा रहा है। एमसीक्यूज 20 होंगे ईच पेपर में। अच्छा, ये एफ वाई बी कॉम वालों के लिए अलग है, एफ वाई बी ए के लिए अलग है, अपना जो बी ए के स्टूडेंट है उनका 25 मार्क्स का 20 क्वेश्चन है। ऐसा मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, डोंट वरी। जैसे जो वीडियो बन रहे हैं आपको मैं इसको जो भी है आपको मेरे वेबसाइट पे भी दे दूंगा, आप बहुत इजीली ये सब चीज़ें रीड कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के लिए, अगर कुछ रहेगा तो मेरे वेबसाइट पे आप रीड कर सकते हो। और ये वीडियो आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी, क्योंकि ये m.com Part 1 और पार्ट 2 दोनों स्टूडेंट के लिए बता दिया हूँ, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक दोस्तों आप लोगों के लिए। और ये फ्रेशर स्टूडेंट का ये भी मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है, कि ये फ्रेशर स्टूडेंट है, कोई भी रिपीटर स्टूडेंट का एग्जाम नहीं है, फ्रेशर स्टूडेंट के ये एग्जाम देंगे। चलिए दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद जय भारत दोस्तों।